पेटी कैश अकाउंट हो गया, बैंक अकाउंट हो गया, उसमें से हमें कुछ निकालना है तो हम उसे रफली निकाल सकते हैं।
हम्म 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 बिल्कुल। अगर क्वेश्चन में डिमांड करता है आपका कि आप ना अकाउंट ही बनाइए, क्वेश्चन क्या है कि बहुत सारी चीजों को बिना अकाउंट बनाए भी निकाला जा सकता है, जैसे पेटी कैश, जैसे हमारा डेप्रिसिएशन या एसेट्स का क्लोजिंग बैलेंस, बैंक का बैलेंस। तो अगर क्वेश्चन में स्पेसिफिक करता है कि prepare petty cash expense account तो, तो बनाना पड़ेगा। लेकिन अगर क्वेश्चंस के अंदर बोलता ही नहीं है कि क्या बनाना है, क्वेश्चन में बोला ही नहीं है कि क्या बनाना है, बस जैसे नॉर्मली बोला उसने कि भैया स्टॉक debtor system है करिए, तो बाकी के अकाउंट अगर आप ओरली कहीं रफली कर सकते हो तो कर सकते हो। हाँ, तब भी आपका इसका मतलब अकाउंट नहीं बोला उसने। हाँ ठीक है, हमारे सामने एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को करेंगे। इलस्ट्रेशन नंबर 21। सर ये आपकी किताब में क्वेश्चन हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, दोनों बातें हैं, ध्यान से देखते हैं। कहता है good sent by HO to its branch at selling price cost plus 25%। Sir cost plus 25% का मतलब, कॉस्ट प्लस 25% का मतलब होता है सर सेल्स के ऊपर हमारा माना जाएगा ये 20%, है ना। All expense branch paid by HO, बहुत अच्छी बात है। All cash allocated by the branch from the customer and cash sales, पैसा जो आएगा कलेक्टेड, एलोकेटेड गलत वर्ड ले लिया, कलेक्टेड होगा वो कैश सेल से आएगा या फिर किससे आएगा, कलेक्शन फ्रॉम debtor से आएगा। Deposit credit to HO, HO को दे देंगे, ठीक है। From the following appear branch stock account, कहता है following particular prepare branch stock account, branch debtor, अब देखो debtor बनाना पड़ेगा, branch adjustment and branch profit and loss account, ठीक है, ये तीनों ही बना रहे हैं। एडजस्टमेंट ये हो गया, इसके नीचे हम क्या बना देते हैं जनरली पी एंड एल। तो आप जब ऐसे बोले ना ब्रांच ये, तो इस वाले पोर्शन को अलग नाम दे देना ब्रांच एडजस्टमेंट, और नीचे वाले पोर्शन को अलग नाम दे देना क्या, ब्रांच पी एंड एल। क्या नाम दे दोगे आप, ब्रांच पी एंड एल के नाम से आप दे दोगे यहाँ पे, ठीक है ना। तो इस सवाल के अंदर सारी बातें बोल दिया इसने। अब debtor का बैलेंस दे रहा है ओपनिंग 12,000, तो हमने क्या लिखा है यहाँ, to balance, to balance BD, और ये आ गया सर 12,000, और by balance, by balance CD, कितना बैलेंस आ गया debtor का ही हमारा 14,000। आगे आ जाते हैं, स्टॉक इनवॉइस प्राइस या आईपी, बात एक ही है, तो to balance, to balance BD, sir stock कितने का है 16,000, और बाय बैलेंस, बैलेंस सीडी कितने का है? सत्रह हजार, ठीक है ना। ये भी हो गया, ये भी हो गया। Cash sales, cash sales during the year, तो सर कैश सेल्स हमारा दे रखा है, इसको देख लेंगे। कहता है credit sales twenty percent more than the cash sales, यानी जो क्रेडिट सेल्स होगा ना, देखिए आप यहाँ पे ना क्रेडिट सेल्स दिया ही नहीं है, देख रहे हैं आप। तो मेन पॉइंट यही था मुझे बताने का। कहता है सर हमारा कैश में सेल्स है, कैश में सर सेल्स कितने दे दिए इसने? साठ हजार। दूसरा कहता है क्रेडिट सेल्स जो होगा वो होगा कितना? मोर देन द, यानी ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा होगा। तो सर ट्वेंटी परसेंट इसका एक्स्ट्रा कितना होगा? बारह हजार ऐड कर देंगे, यानी मीन सेवेंटी टू थाउजेंड। यहाँ मैं ब्रैकेट में भी लिख देता हूँ, साठ हजार में आप बारह हजार प्लस कर देंगे, ठीक है। आगे कहता है total amount deposit to H O during the year, total amount कितना डिपॉजिट किया है उसने, लेकिन ये थोड़ा सा अगर देखा जाए तो इसका टोटल करते हैं तो क्या आता है, एक लाख, जैसे हमारा कैश सेल्स ये और क्रेडिट्स नहीं, इसका तो टोटल होगा नहीं, मैं गलत जा रहा हूँ, ठीक है, यहाँ तक समझ में आया। कहता है total amount deposit, total amount deposit का मतलब टोटल हमारे पास पैसा कितना था, एक लाख सत्ताईस हजार, जिसमें से नगद सेल्स था, कैश सेल्स कितना था हमारा साठ हजार, तो बाकी का पैसा कहाँ से आया, कलेक्शन हुआ होगा, किससे, debtor से। सर कितना कलेक्शन होगा बताओ, सिक्सटी सेवन, जो कि हम यूज कहाँ कर लेंगे, debtor में, बाय कैश कितना सिक्सटी सेवन, और यहाँ पे आ जाएगा हमारा क्या, कैश सेल्स जो कि था साठ, और क्या आ जाएगा बाय साइड में, क्रेडिट सेल्स, क्रेडिट सेल्स जो कि कितना था हमारा सेवेंटी टू। समझ में आ रहा है यहाँ तक, ये वाला पॉइंट समझ में आया। कहता है goods return by branch to H O at invoice price, goods return by branch, तो कहाँ आएगा, बाय रिटर्न कितने रुपए का, पांच हजार रुपए का रिटर्न हो गया। इसके बाद कहता है एक्सपेंस पेड, कितने का एक्सपेंस पेड किया है सर बताइए, तो यहां पे आ जाएगा एक्सपेंस पेड, और आपने कहा सर कितने का, दस हजार। इसके बाद कहता है डिस्काउंट अलाउड टू कस्टमर दो हजार, तो एक तो debtor में आएगा कितने, और सेकंड यहां आ जाएगा डिस्काउंट दो हजार। इसके बाद बेड डेट्स रिटर्न ऑफ कितने का, एक हजार, इधर आएगा कितने, सेकंड यहां भी आ जाएगा बेड डेट्स कितने? एक हजार, ठीक है। एबनॉर्मल लॉस दो हजार का बोल दिया इसने और एबनॉर्मल लिख भी दिया है, तो बाय मैं ए बी एल लिख रहा हूं इसको, लॉस कितने का? दो हजार। कहानी खत्म होती है यहां तक। अब बस लोडिंग का प्रोसेस रह गया, ठीक है ना। अब हमें यहां से क्या निकालना है? कुछ नहीं। क्रेडिट सेल्स पहले से ही पता था, क्रेडिट सेल्स हमें पता चल गया था सेवेंटी। मेरे हिसाब से ये दोनों साइड बराबर हो जाना चाहिए क्योंकि इसमें से कुछ निकलना तो है नहीं। तो बारह हजार, बहत्तर हजार, eighty four thousand, eighty four thousand minus sixty seven thousand minus दो हजार माइनस एक हजार, तो दोनों साइड क्या हो गया? बराबर। तो यहां पे अगर debtor अकाउंट नहीं भी बनाओगे ना तो हमारा सॉल्यूशन आ सकता था, समझ रहे हो बात को? आ सकता था क्योंकि debtor से कुछ यूज नहीं करना। लेकिन सवाल में कहता है कि प्रिपेयर branch debtor account, तो इसलिए हमने क्या करा, ब्रांच का debtor अकाउंट प्रिपेयर किया। समझना इस बात को। चलिए अब लोडिंग की बारी आ गई। अब ये भी दोनों साइड ना मैच हो जाएगा। इधर कुछ भी गुड सेंट नहीं दिया पूरे सवाल में, तो इधर क्या आएगा? गुड्स सेंट। निकाल लेते हैं गुड सेंट। साठ हजार, बहत्तर हजार, पांच हजार, दो हजार, सत्रह हजार, one fifty six, one fifty six minus में सोलह। देखिए गुड सेंट कितना आ रहा है, एक चालीस, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया, ये अकाउंट ये अकाउंट। अब लोडिंग की बात करते हैं। बाय साइड में लोडिंग किस किस पे लोडिंग निकलेगा? गुड सेंट पे, तो एक चालीस पे बीस परसेंट, सोलह हजार पे यानी ओपनिंग स्टॉक सोलह हजार पे बत्तीस सौ, ठीक है। अब टू लोडिंग किस पे सर? रिटर्न पे, रिटर्न पांच हजार पे एक हजार, twenty percent. Abnormal loss, abnormal loss दो हजार, दो हजार पे ट्वेंटी परसेंट, चार सौ, और बाकी बचा हुआ यहां आ जाएगा ना, बाकी बचा हुआ कितने? सोलह सौ, बाकी बचा हुआ यहां आ जाएगा दैट इज सोलह सौ रुपए, ठीक है। आगे आ जाते हैं सर। अब सीडी पे भी आएगा यानी क्लोजिंग स्टॉक चौंतीस सौ। तो सवाल देखिए बहुत आसान था ये, मैंने सिर्फ वो जो थोड़ा सा पॉइंट है इसलिए कर दिया। पैंतीस, चार सौ, अट्ठाईस हजार, बत्तीस सौ, इकतीस, दो सौ। तो सर ये लॉस आ गया ना, लॉस आ रहा है, चेक करिए। नहीं, ये पैंतीस चार सौ नहीं होगा, मैंने गलत टोटल कर लिया सर, ये गलत टोटल हो गया। एक, ये आ गया हमारा इकतीस दो सौ, इकतीस दो सौ, इकतीस दो सौ और to gross profit. Sir minus करो एक हज़ार चार सौ, चौंतीस सौ, अड़तालीस सौ, अड़तालीस सौ माइनस इकतीस दो सौ, छब्बीस चार सौ। और ये आंसर मुझे कहीं देखा देखा लग रहा है। बाय ग्रॉस छब्बीस चार सौ, ठीक है। यहां से क्या निकाल लोगे, नेट प्रॉफिट और टू एन पी है ना, इधर ही लिख देते हैं छब्बीस चार सौ, सोलह सौ, दस हजार, दो हजार, एक हजार, ग्यारह आठ सौ, यहाँ आ जाएगा। क्लियर? कोई दिक्कत क्वेश्चन में? समझ में आ गया? क्लियर है?